मैं एक बहुत गरीब हूँ मैं और मैं गरीबी से बहुत ही ज़्यादा थंग आ चुका हूँ मेरा एक छोटा सा घर है जिसमें मैं सोता हूँ तो सोने के बाद बारीज जब आती है तो बारीज से पूरी देह वीख जाती है पूरी विश्तर गिला हो जाता है क्या बताओ मैं मैं छोटा-मूटा जॉब करता हूँ केमरा चलाने जाता हूँ किसी के साधिवी बियाँ help काम करने जाता हूँ और वहाँ से कुछ पैसा मेरे को मिलता है उस ही से मैं गुजाराब वसारा करता हूँ और उस हिसे हमारे जितने खर्चा है उसी से चलता है क्या बताओ मैं एक गरीब का यही फुटी हुई नसीब होती है जो वो गरीबी पैदा लेते हैं और मेरा नाम पंकर्ज कुमार है मैं बिहार के छोटे से गाउ अठुमहान से बिलोंग करता हूं और मैं हम जब कहीं फेवरी चोक हो या कहीं भी मैं गाना गाता हूं वही पे सुनाता हूं सुबा को उठता हूं तो होटल होती है वही पे जाता हूं बस वहाँ पर जाता हूँ अपने सूर को यानि गाना सुनाने जाता हूँ किसी को कि अच्छा लगे तो भाई हमको सपोर्ट करेंगे क्योंकि मैं एक गरीब से बिलोग करता हूँ मैं बहुत ही गरीब हूँ और उसके बाद वहां पे मैंने गाने का थोड़ा तरीका और गाना भी गाया तो वहां के लोग हमें बहुत ही अच्छा माना, बहुत ही अच्छा समझा उसने ये भी कहा कि तुम तो बहुत ही अच्छे गाते हो तुम कहीं ट्राइ क्यों नहीं करते हो तो मैंने एक वीडियो इंस्टाग्राम पे अप्लोड किया पंकाज एक्टर वान के आईडी पे अप्लोड किया तो उस पे बहुत लाखों भी उगिया था और आप लोगों के पास वो वीडियो पहुंचा तो आप लोगों ने हमें इस गरीब को इस बदनसीब को मदद करने के लिए आप ने हमें बुलाया इस मंच पे और इस मंच पे मैं हमें बहुत ही ज़्यादा कुछी है बस लेकिन हमारे पास थोड़ा सा भी पैसा नहीं है कि मैं अपने घर बना सको एनिवे मैं ये कहना चाहूंगी कि आप घर की छट बनवा लीजे उसके लिए मैं आपको पाँच लाग देना चाहूंगी आप बस ये रख लीजे मेरी तरफ से छोटी सी बेट आप घर बनवा लीजे आपको पास जो जूज रहे हैं उनको भी मैं मदद करने का फ्रयास करूंग तो आप लोग प्लीज हमें आपका जो सपना है अगर आप सची मन से देते हैं वो सपना और आप उतने काबिल है वो सपना देखने के तो डेफिनेटली हम आपको आगे लेके जाएंगे ये पक्का वादा है अगर आप डिजर्व करते हैं तो चलिए जरूर सुनते हैं प्यार से कुछ भी गेहरा नहीं दिल की दीवान हर मौझ पर आसमानों का पेहरा नहीं तूट जाएगी तूट जाएगी हर हत कडी प्यार कर ले घडी दो घडी सिंदगी की ना तूटे लडी प्यार कर ले घडी दो घडी अन्य आँखों का हसी ना भी का जिन आँखों में पानी रहे उन्य आँखों का हसी ना भी का जिन आँखों में पानी रहे जिन आँखों में पानी नहीं जिसकी कोई जिसकी कोई कहानी ना हो अन्य आँखों का हसी ना भी क्या जिन आँखों में पानी नहीं आदमी जब हसता है आदमी जब रोता है बहुत ज़्यादा खुशी जब होता है आदमी जब बहुत खुश होता तो भी आँखे बरसती है और आदमी जब बहुत गम में होता है तो भी आँखे बरसती है दोनों इस तक्री में आँखे रोती है खुशी और गम ये दूसरे के पूरक है मित्रों खुशी आएगी तो उसके बाद में गम भी आएगा, दुख भी आएगा उसके बाद में वापस सुख भी आएगा ये बादल वाली छाया है, बदलती रहती है उसका गम ना करो, जीवन ना आगे बढ़ते रो और यह हमारे वहरु सिंगी जैसे जवान फौज में जवान बोलते हैं बले पजास साल का फौजी हो जायत तो भी बोलेगें जवानो तो वस आपके लिए हम दुआ करते हैं वो जवानी वो जवानी जवानी नहीं जिसकी कोई जिसकी कोई जिसकी कोई पहानी नहीं वो कहानी नहीं आशू है खुशी की लड़ी प्यार कर ले खड़ी तो जिन्दगी की ना तूटे नड़ी जाद कर ले खड़ी दो माता जी क्या वात है आपकी हुम्रा हजरो साल हुगा जल्की की आपके पाद कर दो आज सेज अपन वादार superstar हम मिलेंगे हर एक मोड़ पर आज सेज अपना वाधा रहा हम मिलेंगे हर एक मोड़ पर दिनकी दुनिया का सायेंगे कलाकार कभी कथाकार वो कभी मरता ने क्योंकि उसके जब गीत बजाए जाएंगे तो वो जिन्दा हो जाएगा तो बस मैं आपके साथ में यही कि आज से अपना वाधा रहा हम मिलेंगे हर बोड़ पर आप जब मन बनाओ तब कोई इनको इमादन से प्रकाश माली से उसके बजन सुन्द के आप मिल दीजिए मेरे से कोई कमी गलती पेसी कुछ भी रह गया हो तो मैं चमा मैंने पूरी कोशिश किया आज लेको बोड़ लंबा गाने तो तेरी भी कुछ रहा हो तो आप मुझे चमा करोगे न तो वस यही है दिल की दीवानी आज से दपना वादा रहा हो तो आप मिलेंगे हरे के मौरे पल दिल की तुन्णी गावादा देंगे गम की दुनिया अल चोड़ करें कहां से हो आप सर सर मैं बिहार के छोटे से कहां से हूँ और नाम क्या आपका सर मेरा नाम पंकश कुमार हुआ अरे वाँ ये पोटली में क्या लाएं हैं आप कहीं जाता हूँ काम करने तो लोग बासी खाना फेक देते हैं मैं उसी को उठा कर इस पोटली में रख लेता हूँ ताकि बाद में घा सको और इसमें कट पुतली भी है मैं कट पुतली क्यों जब कभी काम नहीं मिलता है तो कट पुतली खोल कर खेला देखा देते हैं सर उसी से चालिस पचास रुपिया कमा लेते हैं सर कभी कभी उसी से घर चल जाता है तर अज क्या सुना कहा रहे है अज क्या सुना रहे हो जब किषी का बुरा वक्त जलता है तो यह बाद कर रहे हैं व ऐप के साथ आपके ममा बापका या वे फैमिली से आप Meन मेरे आने के पास बीतिती पैसा नहीं था तो ममी पापा को कैसे लाते तयार हो आप तयार तो है माए बस थोरा नर्वस हो जाओंगा गरीब है ना अगर कहीं गलती हो जाए ना तो मुझे माफ करना मैं ठीक है चलिए जिन्देगी की राहों में रन जो गम के मेले है जिन्देगी की राहों में रन जो गम के मेले है जो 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 गम के लोग processor जिन्दगी की राहों में रंजोगों के नेले है जिन्दगी की राहों में रंजोगों के नेले है देड़ है कयामत की और हम अकेले है जिन्दगी की राहों में रंजोगों के नेले है आईने के सो तुकड़े करके हमने देखे है आईने के सो तुकड़े करके हमने देखे है आई दे के सो चुखडे, चल के हम ने देखे हैं एक में भी तन हाते, सौ में भी अकेले हैं भीड है कयामत की और हम अकेले हैं सिंजे की रहों में रंजो दुब के मेले हैं हर कदम पे रंजो हम, कुट के मरना चाएं हम हर कदम पे रंजो हम, कुट के मरना चाएं हम किस तदा पताएं हम, किस तदा पताएं हम हर कदम पे रंजो हम, कुट के मरना चाएं हम हर कदम पे रंजो हम, कुट के मरना चाएं हम हर कदम पे रंजो हम, कुट के मरना चाएं हम किस तदा पताएं हम, किस तदा पताएं हम, क्या क्या तिल पे जेले हैं भीड़ है कयामत की और हम अकेले हैं जिन्दगी की राहों में रं जोगं के मेले हैं कर दो कर दो कर दो कर दो, मादा आ कैसा लगा आप सब को कर दो, कैसा लगा अब सबको ? तेरी नसे पूरी नसे भारागे रहेता हो तो क्या हो वाह 572 के अब